नमस्कार दोस्तों, RajanMonitor के बिल्कुल नए फ्रेश और एक्साइटेड एपिसोड में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज के इस वीडियो में आपको बताएंगे plank workout app kaise use kar sakte hain। जी हाँ, बिल्कुल सही सुना आपने, plank workout app. मैं आपको बता दूं कि इस वर्कआउट ऐप की हेल्प से आप अपने बॉडी को काफ़ी फिट रख सकते हैं। सो plank workout app kaise use करना है, इस वीडियो को देखने के बाद आपका पूरा डाउट क्लियर हो जाएगा। सो हेलो गाइज, मेरा नाम है Rajan, आप देख रहे हैं RajanMonitor चैनल को। तो चलिए शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आप लोग से प्लीज़ रिक्वेस्ट है, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, क्योंकि मैं आप लोगों के लिए रोज़ इसी तरह के इम्पोर्टेंट टॉपिक से रिलेटेड वीडियोज लाते रहता हूं। सो, आपको मैं बता दूं कि plank workout app download करने के लिए सिंपली आपको सबसे पहले अपने फ़ोन में प्ले स्टोर ऐप को ओपन करना होगा। तो आइए हम प्ले स्टोर को ओपन करते हैं और आपको अपने फ़ोन में ओपन कर लेना है। जैसे ही आप प्ले स्टोर को ओपन कीजिएगा, कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। सिंपली यहाँ पे आपको सर्च बार दिख रहा होगा, इस सर्च बार में लिखना है plank workout app. Plank workout app लिखते ही देख सकते हैं बहुत सारा वर्कआउट ऐप देखने को मिल जाएगा। सिंपली थर्ड नंबर पे आपको देखने को मिल जाएगा plank workout app. बात की जाए लोगों की तो लोगों पे देख सकते हैं सिंपली plank का सिंबल देखने को मिल जाएगा। इस ऐप को मैं बता दूं कि 2019 में बेस्ट ऐप का विनर अवार्ड देखने को मिला है इस एप्लीकेशन को। बात की जाए रेटिंग की तो रेटिंग अपने आप में काफ़ी अच्छा खासा है, देख सकते हैं 4.9 आउट ऑफ 5 रेटिंग देखने को मिलेगा। अब बात आती है डाउनलोड की, तो इस ऐप को डाउनलोड की मैं बता दूं तो इस ऐप को 10 मिलियन प्लस डाउनलोड किया गया है इस ऐप को। फिलहाल इस एप्लीकेशन को हम डाउनलोड कर लिए हैं, तो ओपन करते हैं और आपको अपने फ़ोन में डाउनलोड कर लेना है। जैसे ही इस ऐप को हम ओपन करते हैं कुछ इस तरह का देखने को मिलेगा, देख सकते हैं 2020 सिंपली फिर ट्रेनिंग प्लान आ गया है। तो सिंपली आपको यहाँ से ट्रेनिंग प्लान बहुत सारा देखने को मिल जाएगा, बिगनर देखने को मिल जाएगा, इंटर इंटरमीडिएट देखने को मिल जाएगा, एडवांस देखने को मिल जाएगा। तो सिंपली हम बिगनर चूज करते हैं, आप चाहे तो इंटरमीडिएट भी चूज कर सकते हैं। तो सिंपली इसको चूज करने के लिए इस स्टार्ट पर क्लिक करना होगा। जैसे ही आप स्टार्ट पर क्लिक कीजिएगा, फिलहाल यहाँ मेक योर गाइड टीटीएस आप गाइड करना चाहते तो फिलहाल यहाँ पे हमको गाइड की जरूरत नहीं है, तो सिंपली इस कैंसिल पर क्लिक कर देते हैं। फिर इसके बाद देखने को मिल जाएगा बिगनर में डे वन देखने को मिल जाएगा। सिंपली इस गो पे आपको क्लिक करना होगा। जैसे ही आप इस गो पे क्लिक कीजिएगा कुछ इस तरह का देखने को मिल जाएगा। इसमें आपको बहुत सारा वर्कआउट देखने को मिलेगा। सिंपली इस स्टार्ट पे आपको क्लिक करके एक वर्कआउट हम आपको करके दिखा रहे हैं। सिंपली स्टार्ट पे हम क्लिक कर देते हैं। जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं, स्टार्ट पे क्लिक करने के बाद ऐसा एक्सरसाइज आपको करना होगा।
Next, 20 seconds. Plank.
फिर इसके बाद इस स्किप पे कर देते हैं।
3, 2, 1.
स्किप पे करने के बाद आप यहाँ देख सकते हैं इतना एक्सरसाइज करना होगा।
Start. 20 seconds.
फिलहाल इतना एक्सरसाइज हम नहीं करेंगे।
Plank.
फिर इसके बाद डे टू एक्सरसाइज देखने को मिल जाएगा।
Take a rest. Next, 20 seconds.
फिलहाल यहाँ से हम बाइक हो जाते हैं, इतना एक्सरसाइज नहीं करेंगे, आपको करना होगा।
Plank.
देख सकते हैं सिंपली इस क्विट पे क्लिक कर देते हैं। फिलहाल यहाँ पे हम क्विट पे क्लिक कर दिए हैं। क्विट पे क्लिक करने के बाद डे वन एक्सरसाइज हम आपको करके दिखा दिए। आप चाहते हैं डे टू एक्सरसाइज करने के लिए तो सिंपली आपको यहाँ डे टू एक्सरसाइज देखने को मिल जाएगा, डे थ्री डे फोर देखने को मिल जाएगा। फिर इसके बाद आप चाहते हैं इंटरटेनमेंट एक्सरसाइज करने के लिए तो सिंपली आपको इंटरमीडिएट एक्सरसाइज देखने को मिल जाएगा। एडवांस मोड में भी आप इसमें एक्सरसाइज कर सकते हैं। फिलहाल इसमें हम एडवांस मोड में उतना एक्सरसाइज नहीं करेंगे। मैं ट्रेनिंग पर क्लिक करके आपको दिखा रहा हूँ, देख सकते हैं। मान लीजिए आपको स्पेशली ट्रेनिंग की जरूरत है, सिंपली इस एड पर क्लिक करके आप ट्रेनिंग ले सकते हैं। सिंपली इस एडवांस पर क्लिक करके आपको हम एक्सरसाइज करके दिखा रहे हैं। सिंपली इस गो पे क्लिक किया है, जैसे गो पे क्लिक किया है आपको देखने को मिल जाएगा। सिंपली इस स्टार्ट पे क्लिक करना होगा।
Ready to go the next 60 seconds.
जैसे ही हम इस स्टार्ट पे क्लिक किया, यहाँ पे लिखा मिल जाएगा ready To go.
Straight arm plank.
फिर इसके बाद सिंपली इस लाइब्रेरी पे क्लिक करके आपको दिखा रहे लाइब्रेरी में रूटीन देखने को मिल जाएगा। इसमें बहुत सारे एक्सरसाइज देखने को मिल जाएगा, वो भी आप फ्री में कर सकते हैं। एक अच्छी खासी बात मैं आपको बता दूं कि इसमें एक्सरसाइज करने सिंपली इस गो पे क्लिक करके हम आपको प्रीमियम वर्कआउट एक्सरसाइज करके दिखा रहे हैं। सिंपली यहाँ पे गो पे क्लिक करते हैं। गो पे जैसे ही क्लिक करते हैं यहाँ पे लिखा है वॉच वीडियो। मैं आपको बता दूं कि इस पे एक तीस सेकंड का ऐड आएगा। इस तीस सेकंड के ऐड को आप वॉच कर लीजिएगा तो आप इसमें प्रीमियम एक्सरसाइज कर सकते हैं। तो आइए हम तीस सेकंड के वीडियो को वॉच करते हैं और आपको भी वॉच कर ले। फिलहाल यहाँ पे हम इस ऐड को वॉच कर लिए हैं। तो ऐड को वॉच करने के बाद यहाँ देख सकते हैं मॉर्निंग वर्क देखने को मिल जाएगा। यहाँ से बहुत सारा एक्सीलेंट एक्सरसाइज देखने को मिलेगा, रिवर्स चेंज एक्सरसाइज देखने को मिलेगा, देख सकते हैं। सिंपली इस स्टार्ट पे जैसे ही हम क्लिक किए देख सकते हैं रेडी टू गो लिखने को मिलेगा।
Ready to go the next 20 sec 3 2 1.
फिर इस skip पे क्लिक कर देते हैं, देख सकते हैं आपको इतना एक्सरसाइज करना होगा।
Start.
फिर इस पर क्लिक करने के बाद आप यहाँ से दूसरा नेक्स्ट एक्सरसाइज कर सकते हैं।
Take a rest the next 20 seconds.
फिर इसके बाद सिंपली इस रिपोर्ट पे क्लिक करते हैं। मान लीजिए इसमें हम रिपोर्ट पे अभी तुरंत हम दो वर्कआउट किए देखने को मिल जाएगा। कैलोरी लॉस की बात की जाए तो 1.4 कैलोरी हम लॉस किए हैं। हिस्ट्री आपको देखने को मिल जाएगा, आप इसमें कितना एक्सरसाइज किए, आप इसमें वेट कितना गेन किए लॉस किए, सो देखने को मिल जाएगा। यहाँ देख सकते हैं करंट देखने को, लेंथ देखने को मिल जाएगा। फिर इसके बाद सिंपली इस माइंड पे क्लिक करके आपको दिखा रहे हैं, देख सकते हैं आप इसमें गूगल से भी साइन इन कर सकते हैं। फिलहाल इसमें हम गूगल से साइन इन नहीं करेंगे। डाउनलोड टी टी एस इंजन भी आप डाउनलोड कर सकते हैं, इसमें वॉइस भी डाउनलोड आप कर सकते हैं। फिलहाल इसमें वॉइस को हम चेंज नहीं करेंगे, वैसा ही रहने देंगे। इसमें आपको हेल्थ डाटा देखने को मिल जाएगा। सिंपली हेल्थ डाटा पे क्लिक करने के लिए आपको डी ओ बी डालना होगा, डेट ऑफ बर्थ। तो फिलहाल इसमें हम डेट ऑफ बर्थ नहीं डालेंगे। मान लीजिए आप इसमें जितना भी सेटिंग किया रहिएगा उस डाटा को डिलीट करना चाहते हैं तो आप डाटा को डिलीट कर सकते हैं। फिलहाल इसमें हम डाटा को डिलीट नहीं करेंगे। बहुत सारा एक्सरसाइज मैं आपको बता दूं कि यह काफ़ी पॉपुलर वर्कआउट देखने को मिलेगा, आप वो भी फ्री में कर सकते हैं। I hope कि मैंने आपको पूरी डिटेल्स में बता पाया हूं कि plank workout app को कैसे यूज कर सकते हैं। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।